नमस्ते दोस्तों आप देखेंगे रॉब है उसी इंडिया और मैं आज आपको बताऊंगी कि लग मैरेज करने के लिए एक लड़का और लड़की की कानुनन कित्री उनुन होनी चाहिए और साथ सकते हैं आपको ये भी बताऊंगी कि मैरेज को रेजिस्ट्रेशन या पोर्थ मैरेज करने के लिए भी कानुननन एक लड़का और लड़की की इनुन की त्रीम होनी चाहिए लेकिन दूस्तों उससे पहले हम देख लेता है कि आख मैं इस वीडियो में इनकी पुश्टिब कर जवाब देने का दल मुनुन कि मेरा भी एज 18 years है क्या हम शादी कर सकते हैं कोई प्रॉब्लम तो इनकों की से प्रीट जरोड बताए तो दोस्तो इन सबी question का जवाब सेम ही है लेकि उससे पहले आपको हमारे देश का जो शादी से जुले कानूं में उसको अच्छी से समझना पड़ेगा दोस्तो वहमारे देश में special marriage application मातल से आप love marriage या court marriage कर सकते हैं special marriage application chapter 2 और chapter 3 में दिया कोई है कि court marriage कैसे करना है और उसकी क्या क्या नियम है दोस्तो वहमारे देश के कानूं की हुताविक एक लग्टी का उंडर 21 या उसस उपर होना चाहिए और एक लग्टी का उंडर 18 या उसस उपर होना चाहिए कभी चाहिए दोनों कानूंना लंग marriage कर सकते हैं या पे court marriage भी कर सकते हैं इस संदर्ख में जाएगी सोना जी कोशें कर जवाब देना चाहूंगी जो पूछते हैं कि हाई जी लग्टी 2 साल बीक होन तो कर सकते हैं या बता हो तो भाइ लड़ी लड़ी से 1 साल बढ़ा हो या 100 साल बढ़ा हो कोई फाट नहीं करता बश रहते लटी का उम्र 18 से लेकर उपर होना चाहिए और नगे का उम्र 21 से लेकर उपर होना चाहिए लेकिन यहां लट्रे का 20 साल अभी तक नहीं हो तो यह शादी नहीं हो सकते उसके बाद जुद्र मेर सामिसाइनी यह पूछते है कि सर मेरा गल्पर एज 18 से लेकिन मेरा भी एज 18 से क्या हम शादी कर सकते हैं कोई प्रॉब्लम तो भी होगी सर कि ज़रूर बताए तो जिदें के सानी जोगी को प्रॉब्लम हो सकते क्योंकि आपका एज अभी की 18 साल है अभी तक आप 21 साल के नहीं होए तो दोस्तो इस वीडियो के लिचे कमेंट काना नहीं पूलिएगा और इसे लाइब और शेयर परना भी हान पूलिएगा निते हैं आपके सब एक्स वीडियो में तब तक का तब